जय सिया राम भक्तों, हर हर महादेव। भक्तों आज हम आपको जोड़ने वाले हैं संत श्री मलूक दास जी की महाराणा उदय सिंह जी ने दाता को वहां पर मेहमान बुलाए थे।
और पानी में ही मालपुए निकल गए और वापस गया जो घी के मुताबिक था, लेकिन जो ही प्रवेश करा नाले में और वापस पानी बन गया और वो बहने लग गया।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा। जय सिया राम भक्तों, हर हर महादेव। भक्तों आज हम आपको जोड़ने वाले हैं संत श्री मलूक दास जी, उन्हीं के नाम से प्रसिद्ध है malook das ji ki khedi. चलिए तो आप अगर मलूक दास जी खेड़ी पधारना चाहते हैं संत श्री मलूक दास जी के स्थान पर, उदयपुर से लगभग 85 किलोमीटर और चित्तौड़गढ़ से लगभग 55 किलोमीटर पर स्थित है मलूक दास जी का स्थान। संत श्री के यहाँ पर आप पधार रहे हैं तो उदयपुर से आप डुंगला पधारें। आप डुंगला से सीधा आगे आएंगे तो माँ एलवा के दरबार के नीचे की साइड में जो रोड जा रही है, जो मुख्य सड़क जा रही है, वो बड़ी सादड़ी जा रही है। तो डुंगला से लगभग 8 किलोमीटर आप आगे आएंगे तो आपको आलोद चौराहा आएगा और आलोद चौराहे से आपको बाई तरफ मुड़ना है और बाई तरफ मुड़ते ही आलोद ग्राम आएगा। आलोद ग्राम के बाद आपको मिलेगा malook das ji ki khedi. चलिए तो हम आ गए हैं malook das ji ki khedi में और यहीं पर आप देख रहे हैं काफी चमत्कारी स्थान है। चलिए तो भक्तों मलूक दास जी के इतिहास से जोड़ते हैं। ऐसा कहा जाता है बुजुर्गों और पोथियों के अनुसार कि मलूक दास जी का जो जीवन काल है वो महाराणा उदय सिंह जी के बराबर जीवन काल है। यानी कि जब महाराणा उदय सिंह जी हुए थे उसी समय में यहाँ पर मलूक दास जी का भी जीवन काल था और उसी समय में समाधि ली थी। ऐसा यानी कि पोथियों के अनुसार मलूक दास जी का जो समाधि ली थी वो जीवित विक्रम संवत 1545 में समाधि ली थी। और उनके चमत्कार की बात करें तो काफी चमत्कार हैं। ऐसा कहा जाता है कि एक ऐसा चमत्कार हुआ था कि महाराणा उदय सिंह जी ने दाता को वहां पर मेहमान बुलाए थे।
अब यहाँ पर जैसे कि पहले मेहमान बुलाते थे तो संत श्री को यानी कि एक ऐसी पालकी बनी होती थी, पालकी में बिठा कर उनको ले जाया जाता था। तो यानी कि सारे सर्वादार वगैरह सारे साथ में थे और यहाँ पर malook das ji की खेड़ी है, वहां से यानी कि दाता को उसमें बिठाए और दाता ने बोला कि पूरा ढक दीजिए आप और वहां ले जाकर फिर खोलिए आप। यहाँ से फिर वहां पर उदयपुर पधारे तो राणा उदय सिंह जी से वो पहले ही मिल चुके थे। तो पूछा कि दाता यहाँ पे कब पधारे, कि इतनी बजे वहां बिठाए थे, इतनी बजे तो दाता मेरे पास में थे। और उधर देखा कि पालकी को खोलो कुछ तो होगा अंदर, पालकी को खोला तो अंदर से दाता sant maluk das ji निकले। और भी कई सारी ऐसी महिमा है जो यहाँ के बुजुर्ग लोग हैं उनसे जोड़ते हैं हम। जय सिया राम जय जी।
जय सिया राम जी।
तो हमारे भक्तों को आप मलूक दास जी का जो इतिहास है और क्या चमत्कार हुए, क्या सुनते आ रहे हैं आप, वो बताइए।
सर हम यहाँ पे ये सुनते आ रहे हैं कि हमारे पूर्वज यहाँ 1550 में यहाँ आके बसे थे।
अच्छा।
उसके पहले इस गांव का नाम पीपल खेड़ी था और पीपल खेड़ी के बाद में यहाँ पे एक पीपल का वृक्ष था, तो वो सूख गया था। तो भगवान मलूक दास जी को महाराणा उदय सिंह जी ने वहाँ से आदमी भेजे कि इसको कटवाओ। गांव वालों ने आके और दास जी से ये मतलब ये विनती की कि आप अपना पीपल काट रहे हैं बाबू जी।
विनती की।
तो क्यों कि सूख गया, जो कि सूख गया तो अपन इनको हरिया कर दें तो हाँ ने काटे या नहीं काटे, कि बस ले जाओ ये कमंडल से पानी और आप इसको वहाँ छिड़क के और पीपल पीपल हरिया हो जाएगा और परकमा लगा दो 5।
अच्छा। हाँ।
तो उन्होंने परकमा लगाई और पीपल हरिया हो गया। तो उदयपुर से जो आए काटने के लिए तो हरिया वृक्ष उनको काटने का आदेश नहीं था, तो वो वापस उदयपुर गए।
जय हो।
महाराणा उदय सिंह जी के पास में कहा साहब वहाँ तो कोई न कोई संत है, उसने उस पीपल को हरिया कर दिया, हरे पेड़ काट नहीं सकते हैं।
और हरे पेड़ को काट नहीं सकते हैं जी,
तो उन्होंने कहा कि ऐसा कौन सा संत है, चलो बुलाओ उनको, अपने मेहमान करते हैं।
मेहमान करते हैं।
तो वहाँ से पालकी भेज के और यहाँ पीपल खेड़ी में भेजा उनको। और पीपल खेड़ी में आके संत महात्मा को यहाँ से बिठाया। तो महात्मा ने ये अर्ज करी कि आप 2 रोज़ चलो, 3 रोज़ चलो, कितने भी चलो, लेकिन इसको खोलना नहीं है।
अच्छा, बंद ही रखना है पालकी का मतलब।
जब पालकी को अगर मैं आदेश कर दूं तो इसको खोल देना, बाकी मत खोलना।
जय हो। जय हो।
सुनने में आया कि ये यहाँ से बिठाए, उस समय महाराणा उदय सिंह जी के पास वो पहुँच गए थे, यहाँ से पहुँच गए।
अच्छा, यहीं से पहुंच गए थे वो। जय हो।
फिर वो चलते चलते गए 2-4 रोज़ के बाद में, तब तक बाजी ने वहीं मतलब आसन रखा दरबार में ही। उसके बाद में 3-4 रोज़ के बाद में वो पहुँचे वहाँ। तो उन्होंने कहा भाई खोलो, तुम किसको लेने गए हो? कि साहब ये बाजी तो बाहर आसन लगा के बैठे हैं, इनको लेने गए थे हम।
अच्छा, हाँ हाँ, कि नहीं एक अंदर होगा।
तो ये थे कि क्या अंदर होंगे कि नहीं, अंदर क्या ये बैठे हैं?
<laughs> हाँ
तो नहीं नहीं अंदर भी होंगे।
हाँ,
तो खोला तो वो वहाँ से धूनी से गए, वो गए वापस अंदर बैठे, पालकी में बैठे थे।
जय हो। हाँ हाँ, महिमा भारी है।
तो यार ये तो ऐसा। तो फिर दरबार ने उनको प्रणाम किया, आसन दिया और दरबार ने कहा चलो आपको जो चाहिए वो देने के लिए मैं तैयार हूँ।
हम्म हम्म। अच्छा।
महाराणा उदय सिंह जी ने यह कहा था।
हम्म हम्म
तो वो कहा आपको चाहिए जो मैं देने के, तो साहब मेरे को कुछ चाहिए नहीं, मैं तो हूँ साधु, मेरे को क्या चाहिए, सिर्फ गांव आपका और नाम मेरा रहने दो।
हम्म हम्म। जय हो।
तो उस दिन से पीपल खेड़ी का नाम बदल के और महाराणा उदय सिंह जी ने malook das ji ki khedi नाम रख दिया।
हम्म हम्म हम्म
और जो ही वो वहाँ से उदयपुर से वापस रवाना हुए, यहाँ आए तो यहाँ गांव वालों ने मिल के ना ब्रह्म भोजन शुरू कर दिया था प्रसादी के रूप में।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा। हाँ, कि नाम चेंज हुआ पूरा, तो मतलब आज भी खुशी होती है।
नाम चेंज हुआ है चलो हाँ, तो उसमें मालपुआ बना है।
जी।
तो ये सुनने में आता है कि मालपुए में घी कम पड़ गया ना, तो महाराज ने उधर दिया वहाँ से कुंड से, जहाँ से वो नहाते थे वहाँ से डिब्बे भर लिया, वो मालपुए निकाल लो, बचा हुआ घी हमारे वापस कुंड में डाल देना।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा, हाँ हाँ। हम्म। अच्छा।
तो वहाँ से लाए और मालपुए निकाले, बचा हुआ था वो वापस कुंड के अंदर
अच्छा, तो कुंड से वो मतलब पानी लाए या घी लाए?
पानी लाए, नाले से, बरसाती नाले से कुंड से पानी लाए।
अच्छा, पानी लाए। जय हो। हाँ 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 हाँ।
और जहाँ वो स्नान करते थे तो वो पानी लाए थे और पानी में ही मालपुए निकल के और वापस गया, जो घी के मुताबिक था, लेकिन जो ही प्रवेश करा नाले में और वापस पानी बन गया और वो बहने लग गया।
हम्म हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ। तो भक्तों, जैसा कि आपने बताया है कि एक कुंड का भी चमत्कार हुआ है, तो उसी कुंड को हमने खोजा है और यहाँ पर पहुंच गए हैं हम कुंड के यहाँ पर। तो आप बताइए अब कुंड की क्या महिमा है?
ये इतना चौड़ा बरसाती नाला था, तो ये पश्चिम दिशा से आते थे संत महात्मा और पानी पे चल के, ये कुंड है, इसी कुंड पे वो स्नान करते थे।
जी। हम्म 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 हम्म।
बीच में किसी जगह नहीं, वो पानी के ऊपर भी अगर पानी का बहाव तेज होता तो पानी के ऊपर चल के आ जाते थे और यहाँ आके स्नान करके वापस पानी के वहाँ मतलब वो पहली तरफ तीर पे चले जाते थे।
अच्छा। हम्म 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 हम्म
और यही कुंड यहाँ हमने भी मतलब लगभग 45 साल की या 65 साल की लगभग मेरी उम्र है, 60 से 65 की, पानी हमने इसको सूखा हुआ नहीं देखा है।
हम्म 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 हम्म।
ये पानी रहता है, बरसात अभी भी पानी रहता है इसमें।
अच्छा, मतलब सर्दी गर्मी बरसात कभी भी? अच्छा, इतना ही रहता है कि बढ़ता है?
हाँ नहीं बढ़ता है, बरसात में तो बढ़ जाता है, उसके बाद में वापस ये इतना ही पानी रहता है, जिन
हाँ। अच्छा, कम होता है, जो अभी जो कंडीशन में है वही इसी कंडीशन में रहता है।
है, वही पानी रहता है। हाँ, इसी कंडीशन में पानी रहता था।
जी।
और ये अब तो थोड़ा सा ये हो गया, मिट्टी आ गई है इसमें।
हम्म हम्म हम्म।
अब इसको गांव की देखो अब बनी है समिति, जो वापस इनकी मेहरबानी होगी तो सही हो जाएगा ये।
जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल।
और ये एनीकट बनने से ये पीछे रह गया, बाकी ये एनीकट जो नहीं होता था तो ये नाला पूरा खुला था उस समय।
हम्म। अच्छा। हम्म।
ये पत्थरों की जितनी भी आकृति थी तो कुंडनुमा ही था, पूरा कुंडनुमा ही था।
अच्छा, पूरा कुंड नुमा ही था।
यहाँ से पानी उधर निकलता था जो नीचे जाता था।
हम्म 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 हम्म। उधर। अच्छा, तो इस कुंड की और क्या खास बात है?
और ये खास बात है कि यहाँ महिला कोई स्नान नहीं करती है, गांव की महिला हो बाहर की हो, कोई भी महिला यहाँ स्नान नहीं करेगी और सिर्फ पुरुष स्नान करते थे।
हम्म। अच्छा।
इसमें एक पड़ोस के गांव की महिला आई थी तो वो नहाने के लिए करा, लेकिन उनको ऐसा कुछ चमत्कार दिखा जो वो वापस चली गई।
हम्म।
उसके बाद में
अच्छा, तो ये यानी कि ये जो स्थान है वो पवित्र स्थान है, और आज यानी कि हमने यहाँ पे आज वीडियो बनाया है और मैं भी आशा करता हूँ कि मैं अगली बार आऊँ तो यहाँ पे कुछ चमत्कार ऐसा हो कि ये पूरा पवित्र जो कुंड है काफ़ी अच्छा दिखे।
मतलब वहाँ से आए जो समाधि खुद ही नहीं, उन्होंने माँ से अरदास करी जमीन को कि मातेश्री अब मैं ओपन हो गया हूँ और मुझे अपने अंदर समा ले।
अच्छा। पूरा मतलब ये
तो वो उसी दिन से अंदर समा गए। और यहाँ पे समाधि बाद में जो ऊपर है वो मेन समाधि पे सिर्फ पत्थर ही है और बनी हुई कुछ नहीं है, ये बाद में निर्माण करवाया हमने।
अच्छा, तो ये जो समाधि है वो कब ली थी लगभग?
लगभग ये समझो 1550 में हमारे पूर्वज यहाँ आए थे, उस समय मलूकदास खेड़ी थी, तो उसके 4-5 साल पहले यानी 1545 के आसपास की समाधि ली।
में इनकी समाधि ली है। संत श्री 108 मलूक दास जी का जो स्थान है काफी मनोरम स्थान हो गया है और विकास समिति की तरफ से यहाँ पर काफी अच्छी यानी कि रख रखाव है। और विक्रम संवत 2050 में एक यहाँ पर सराय बनाई है जो यानी कि काफी पुरानी सराय है। और यहाँ पर आप देखते हैं कि हर पूर्णिमा को यहाँ पर यानी कि भक्तों का टोला काफी रहता है और विशाल सत्संग महिमा होती है। काफी दूर दूर से, सैकड़ों किलोमीटर से दूर से यहाँ पर संत पधारते हैं और मलूक दास जी का गुणगान करते हैं। और अगर आप यहाँ पर कोई भी प्रसादी लेकर आते हैं तो यहाँ पर सारी व्यवस्था मिल जाती है, बर्तन की व्यवस्था मिल जाती है, रहने के लिए सरायें बनी हुई हैं, ग्रामवासी मिलकर भी काफी यहाँ पर विकास कर रहे हैं। तो आप एक बार संत श्री मलूक दास जी अवश्य पधारें। अगर आपको ये इतिहास अच्छा लगा है तो आप अपने परिवार के साथ शेयर करो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन को दबाओ। जय सिया राम, जय मलूक दास जी की।